नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक खास जानकारी। आज हमारी खास वीडियो है, भूल कर भी ज़मीन पर ना रखें ये चीज़ें, भगवान विष्णु का माना जाता है अपमान। तो दोस्तों चलिए जानते हैं। आमतौर पर देखा जाता है कि हम जानबूझकर कुछ ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जो ना सिर्फ घर की शांति भंग करती है बल्कि धन की हानि भी करती है। वास्तु के अनुसार कई बार लोग बिना सोचे कीमती चीज़ ज़मीन पर रख देते हैं, जिसके कारण लगातार धन की हानि और शांति की कमी के कारण घर का वातावरण भी दूषित होता है। आज हम आपको कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बता रहे हैं जो घर में धन की हानि का प्रमुख कारण बन सकता है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं। शिवलिंग को ज़मीन पे ना रखें। शिवलिंग को भगवान शिव का प्रतीक माना जाता है। हिंदू धर्म के अनुसार शिव में पूरे ब्रह्मांड की ऊर्जा समाहित है, लेकिन इसे जमीन पर रखना नहीं चाहिए। इसे घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश कर जाती है। शिवलिंग को हमेशा पूजा स्थल पर किसी साफ जगह पर स्थापित करें। पूजा का दिया। पूजा के दौरान घर में दीपक जलाना बहुत शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि दीपक से निकलने वाली रोशनी घर में सकारात्मकता लाती है, इसीलिए पूजा का दीपक कभी भी जमीन पर नहीं रखना चाहिए। दीपक को हमेशा थाली या मंदिर में दीपक स्टैंड में रखें। जमीन पर ना लगाएं शालिग्राम। हिंदू धर्म में शालिग्राम को अत्यधिक पूजनीय माना जाता है। माना जाता है कि जिस घर में शालिग्राम की स्थापना होती है वहाँ सुख समृद्धि का वास होता है, लेकिन इसे जमीन पर रखने से धन की हानि की संभावना बढ़ जाती है। मंदिर की सफाई करते समय शालिग्राम को जमीन पर ना रखें। भगवान की मूर्ति। अक्सर लोग साफ सफाई करते समय भगवान की मूर्ति को जमीन पर रख देते हैं, लेकिन ऐसा करना गलत है। भगवान की मूर्ति को कभी भी जमीन पर नहीं रखना चाहिए। माना जाता है कि भगवान की मूर्ति को जमीन पर रखने से उनका अपमान होता है और घर की शांति भंग होती है। मंदिर की सफाई करते समय मूर्ति को किसी कपड़े या थाली में रखें। सोने या सोने के आभूषण। धार्मिक मान्यता के अनुसार भगवान विष्णु को सोना बहुत प्रिय है, क्योंकि यह maa laxmi का रूप होता है। ऐसे में कभी भी सोने को या सोने के आभूषण को ज़मीन पर ना रखें। इससे भगवान विष्णु सहित सभी देवताओं का अपमान है। यहाँ तक कि पैरों में कभी भी सोने के आभूषण नहीं पहनने चाहिए। सोने के गहने को हमेशा कपड़े में लपेटकर सुरक्षित स्थान पर रखें। शंख। सत्यनारायण की कथा से लेकर जन्माष्टमी में कृष्ण जी के स्नान तक शंख का विशेष महत्व है, लेकिन इसे हमें पूजा स्थल पर स्थापित करना चाहिए।
इसे ज़मीन पर रखने से घर की शांति भंग और धन की हानि हो सकती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की खास वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये जानकारी फ़ायदेमंद लगी होगी। अगर आपको ये जानकारी फ़ायदेमंद लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके ज़्यादा लोगों तक इस जानकारी के बारे में ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो दोस्तों, फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। Till then take care and thanks for watching.